अच्छा, अब ये जो आपने बात की कि यहाँ के लिए इन्वेस्ट करें, यहाँ के लिए इन्वेस्ट के लिए कौन कौन से डोमेन्स ऐसे हैं कि जिसके ऊपर हर शख्स को काम करना चाहिए?
देखें, हमें एक है कि आपने एजुकेशन ले ली है, दैट इज़ फाइन, ठीक है, that is that is separate thing.
ठीक है, वो एक डोमेन हो गया, degree
आपको मार्केट, आप मार्केट में
उस पर भी हम आते हैं, उस पर भी हम आते हैं डिग्री पे।
डिटेल में उसकी, हाँ।
जाते, यस, आप मार्केट में जाते हैं, आपको M B As, B B As, P H Ds तक आते हैं, but they are finding a job, trying to look for a job, और in the end they end up. एक इंजीनियर है मेरे पास आए इंजीनियर, मैंने उनसे पूछा जी आपकी जॉब कहाँ पे है, कहता जी पंद्रह हज़ार रुपये की नौकरी कर रहा हूँ।
हम्म,
So then it is time to invest in yourself, ठीक है, कि आप अपने अपने ऊपर काम करना शुरू करें।
सही।
लेकिन उसके लिए क्या चाहिए आपको? आई साइट नहीं चाहिए, माइंड साइट चाहिए, ठीक है। जो भी आप बनना चाहते हैं, whatever you want to see yourself ten years down the line, five years down the line, fifteen years down the line, तो हमें उसके लिए फिर अपने आप को प्रिपेयर करना है।
अच्छा, हम हम इस तरह मेजर नहीं कर रहे होते ना, हम तो ये सोचते हैं भाई मेरे पास इतने पैसे होने चाहिए, इतने डॉलर होने चाहिए, इतनी तनख्वाह होनी चाहिए, मॉनेटरी टर्म्स में हम ज़्यादा सोच रहे होते हैं।
That's fine, that's fine. I want to become a millionaire, absolutely excellent dream.
हाँ, ये कह लो भाई।
आज तक हमने ये आज तक हमें ये समझाया गया कि पैसे वाले लोग जो है ना ये बुरे लोग होते हैं, ठीक है, मतलब ये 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 कॉमन परसेप्शन है कि जी इसके पास पैसा है, अगर इसने अच्छी गाड़ी रखी हुई है, अच्छे घर में, तो कोई ना कोई गड़बड़ की होगी।
हाँ, अच्छे बुरे तो खैर हर जगह होते हैं, लेकिन ये कि कोई गड़बड़ की होगी इसने।
No, it is not like that. People are making fortune.
मेहनत भी करते हैं।
लोग मेहनत से भी कमा रहे हैं भाई, ऐसा नहीं है कि सारे इसी तरह से कमा रहे हैं कि उन्होंने कोई गड़बड़ की। सो, उन लेकिन उन लोगों के आप आज उन लोगों को देख रहे हैं कि उनके पास गाड़ी है, घर है, सब कुछ बहुत अच्छा है, आप उनकी स्ट्रगल को नहीं देख रहे।
हाँ, स्ट्रगल नहीं देखी ना उनकी।
आप उन्होंने पिछले पाँच साल, दस साल, पंद्रह साल, बीस साल किया क्या, जिसके बाद कोई कोई आप हमारे इस्लामाबाद में जो है वो आ, सेवर फूड्स है, तो स्टार्ट कहाँ से हुआ था?
जी हाँ, और बहुत छोटे छोटे हम्बल स्टार्ट से लोग बहुत आगे पहुंचते हैं, लेकिन वही बात है,
हाँ
हम्बल से भी एक आप कह लें कि उससे नीचे वाले स्टार्ट से और कहाँ पहुंच गए।
हाँ, बिल्कुल नीचे, हाँ, सड़क से आप अर्श तक, फर्श से अर्श तक का सफ़र होता है।
सो बट
एक तो हमने बात की एजुकेशन डोमेन है ना, उसको छोड़ दें। अब कौन कौन से डोमेन्स ऐसे थे जो मेरा सवाल था कि क्या क्या चीज़, फॉर एग्जांपल हम कौन सी चीज़ें ऐसी पढ़ना शुरू करें या क्या एक्टिविटी करना शुरू करें कि जिससे वो बाकी जो हमारे खाली एरियाज हैं वो फिल होना शुरू हो।
देखें, if you want to live in Pakistan, आप अपना कैरियर जो है वो पाकिस्तान के अंदर देख रहे हैं, आप पाकिस्तान में रहना चाहते हैं, जॉब करना चाहते हैं, बिजनेस करना चाहते हैं, तो I would suggest rather than becoming an engineer और डॉक्टर जो बहुत ज़्यादा होते जा रहे हैं, पैसे नहीं लोग उस तरह से फिर कमा पाते, बेटर इज़ कि आप ई कॉमर्स स्किल्स को लर्न करना स्टार्ट करें, that can make you a fortune. हमने कोविड में ही ई कॉमर्स का बिजनेस जो है वो स्टार्ट किया and it is sustainable, within Covid he sustainable हो गया।
सही।
So that is where the opportunity is.
सही है,
आप टेक्निकल स्किल्स में इन्वेस्ट करें rather than becoming a doctor और मैं इन प्रोफेशंस को बुरा बिल्कुल नहीं कह रहा, लेकिन मसला ये कि रिवॉर्डिंग प्रोफेशंस कौन से हैं।
इन डिमांड, हाँ।
तो more and if you want to settle abroad, तो एफएससी के बाद फॉर गॉड सेक बीबीए करने ना जाएं, फॉर गॉड सेक इंजीनियरिंग करने ना जाएं, ठीक है, immigration नहीं हो पाती।
अच्छा,
गो फॉर टेक्निकल स्किल। आप सिविल
ये तो लिस्ट होती है ना प्रोफेशंस की,
या वो वाली चीज करें जहाँ जो जिनकी वो उधर जरूरत हो उनको।
देखें, ऑस्ट्रेलिया की एग्जांपल लें तो ten thousand electricians are required in Australia and every year hardly कितने इलेक्ट्रिशियंस जाते हैं, क्योंकि देखें कौन जाएगा ऑस्ट्रेलिया,
अच्छा, आप किसी इलेक्ट्रिकल इंजीनियर को कहते हैं ना आप इलेक्ट्रिशियन, बड़ा माइंड करते हैं,
बहुत माइंड करते हैं, वो कहते हैं हम डाउन ग्रेड कर रहे हैं।
लेकिन वो हमारा ये सेगमेंट देख के वहां अप्लाई जरूर कर सकते हैं अगर जाना चाह रहे हैं।
इलेक्ट्रिशियन बनने के लिए आप इलेक्ट्रिशियन बने, ऑस्ट्रेलिया जाएं, इलेक्ट्रिशियन की स्टडी करें, इलेक्ट्रिशियन बने, ten years down the line अगर ज़िंदगी रही तो मुझसे मिलिएगा और फिर मुझे बताइएगा कि आपका कैरियर क्या है।
आप अमीर हो चुके होंगे।
ठीक है, तो बाहर हम क्या क्या ना करें? लॉ करें,
लैम्बोर्गिनी जो है वो इलेक्ट्रिशियन चलाता है, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर नहीं चलाता,
हाँ फिर तो रिश्ते भी
ठीक है भाई।
ये मैं देख चुका हूँ।
बड़े अच्छे आ जाते होंगे उसके।
अच्छा, लॉ करें या ना करें बाहर से?
हाँ,
लॉ तो एक ऐसी डिग्री है जो आने वाले दिनों में आप, आपको पता है यूएस में जो है वो बहुत ज़्यादा सॉफ्टवेयर्स आ गए हैं जो लोगों को बेसिक जो लीगल एडवाइस है वो दे रहे हैं।
खत्म हो जाएगी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के ज़रिए।
नहीं, वकील ही लड़ेगा ना, केस तो वकील ही लड़ेगा।
नहीं, वो आहिस्ता आहिस्ता इसकी डिमांड, चूँकि आपको अगर छोटे लेवल की कोई लीगल एडवाइस चाहिए तो वो तो आपको सॉफ्टवेयर ही आपकी आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के थ्रू वो इसको हैंडल करने की कोशिश कर रहा है।
मतलब जब तक आप जब तक आप जिंदा हैं, जब तक आप जिंदा हैं उस वक्त तक कर लें, ठीक है,
अगले दस साल बाद मैं जब तक लॉयर बनूंगी उस तब तक चलेगा, तब तक चलेगा। अच्छा, बीबीए एमबीए बाहर से ना करें, वो एक waste of.
B B M B A बहुत कम स्कोप है कि
ठीक है, आगे
ठीक है, डॉक्टर
डॉक्टर्स ऑफ कोर्स
कनाडा में चाहिए,
बन जाए।
वो तो हर मुल्क को चाहिए, लेकिन मसला ये है कि डॉक्टर बनना is not an easy thing.
हाँ पीनट्स नहीं है ना भाई, तो आप बन सकते हैं,
ये स्कॉलरशिप मिलता नहीं है
और अच्छा डॉक्टर बनना मुश्किल काम है।
स्कॉलरशिप मिलता नहीं है, महंगा है,
और this is like एनुअली आपको तकरीबन सेवन मिलियन टू एट मिलियन का एक्सपेंस आपका होता है सिर्फ ट्यूशन फ़ी का।
महंगा है भाई। तो जो
हकीम हकीम नहीं होते बाहर, क्योंकि ये हंसने की बात है,
<laughs>
होम्यो होम्योपैथिक होम्योपैथिक,
हिकमत है कि इतना बड़ा एरिया है, आप हंस रहे हैं भाई। हिकमत का जो एरिया है वो एक alternate area है,
That that is something I have not explored at all.
अच्छा पहलवान वगैरह होते हैं, पहलवान वो जो हड्डियां वड्डियां वो करने वाले, वो भी तो है ना
ये मुझे नहीं पता भाई,
नहीं, मैं ऐस, ऐसा स्किल मेरी नज़र से नहीं गुजरा जो कि
एक पाकिस्तान में, उसकी भी बड़ी। अच्छा चले
आपकी स्टडी थोड़ी इस पे होनी
जिसकी डिमांड।
ये बताएं, इंजीनियर्स कौन कौन सी इंजीनियरिंग वहां पर चाहिए, दरकार है
चाहिए।
देखें, इंजीनियरिंग में मैकेनिकल इंजीनियर ये डिमांड में ही रहेगा, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर ज़ाहिर है ये डिमांड में ही रहेगा, आईटी सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग ये वो एरिया है जो कि फॉरएवर जो है लोगों को डिमांड इसकी रहेगी, क्योंकि
हाँ, कोडिंग
आने वाले वक्तों में तो आईटी का बड़ा स्कोप वैसे ही है।
आने वाले वक्तों में हमने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की तरफ जाना है तो that is backed by software engineers.
ठीक है, finance
I don't see much scope, मैं बाहर की बात कर रहा हूँ, I don't see much scope in finance.
due to artificial intelligence वगैरह, हाँ बाहर की बात करें हम,
Make a living वाली बात तो ठीक है, मेकिंग अ फॉर्चून वाली बात नहीं हो सकेगी।
नहीं है। मार्केटिंग और ये सेल्स वगैरह,
सेल्स एंड मार्केटिंग, सेल्स का काम तो of course everybody is selling, सब लोग सेल करते हैं, तो सेल्स और मार्केटिंग का स्कोप तो रहेगा।
और ये जो होटल मैनेजमेंट है, इनकी भी डिग्रीज लोग बाहर से कम करते हैं लेकिन करते हैं शौक से।
होटल मैनेजमेंट तो खैर ये लेकिन ये एरियाज हैं देखें इसमें उनके अपने लोग भी ट्रेनिंग ले रहे हैं उनके अपने हाँ। लोग भी ये सारी चीज़ें कर रहे हैं एंड दे गोरा will will always prefer their own people on you.
Their own people
तो लेकिन चूंकि उनके पास प्लम्बर नहीं है उनके पास इलेक्ट्रिशियन नहीं है उनके पास कार मैकेनिक नहीं है उनके पास पेंटर नहीं है आ, उनके पास कार इलेक्ट्रिशियन नहीं है तो ये वो एरियाज़ हैं उन उनके पास मेसन नहीं है।
जो काम वो नहीं कर रहे वो हम करके उनको सर्व दें। सही।
Mason is highly in demand उनके पास टाइलर नहीं है हाईली इन डिमांड कोई around sixty seventy thousand people are required in Australia only.
अच्छा। मतलब लेकिन वो बात है ना कि आप वहां पर जाकर टाइल लगाने वाला कोई काम करेगा तो वो हमारी तरह की तरह तो काम नहीं कर सकता। हमारे यहाँ तो टाइल ऐसे लगाते हैं लोग, बंदा लगता है पहाड़ पे चढ़ रहा है, इस तरीके से टाइल्स लगे हुए होते हैं अक्सर औकात।
नहीं वो वो then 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 yes yes वहाँ वो आपको उनका
तो वो एक स्किल का एक लेवल चाहिए होता है वहां जाने के लिए।
वो तो फिर आपने एक्सपर्टीज उसमें अचीव
एक टेस्ट जो है
हाँ।
करनी है ना, वो भी आपके ऊपर है।
ऑफ कोर्स
अच्छा ये तो
अगर आपने यहाँ यहाँ खाना पूरी करते हैं, ओवैस ने घर बनाना है, ओवैस जो है किसी टाइल वाइल को लेके आ रहा है, उसने अपनी जान छुड़ाने के लिए ना एवं ही खाना पूरी का काम किया, वैसे पैसे पूरे ले लेगा।
बस कर दिया।
वो तो फिर हर चीज मार्क करते हैं, देखते हैं क्या मटेरियल आपने टाइल के नीचे लगाया है, ऊपर आपने लगाया है कि नहीं लगाया, तो वो तो फिर बड़ी
कवानीन भी वहां पर ज्यादा होंगे।
ये आपने जो बात की ना ये ये चीज़ें वहाँ पे most of these things are licensed occupations.
हाँ जी।
आपको लाइसेंस लेना है।
सही है।
सो इट कांट बी कि जी मैं मुझे जो भी आता है मैं एक टाइलर हूँ। इट कांट बी कि मुझे मैं जैसा भी इलेक्ट्रीशियन हूँ मैं इलेक्ट्रीशियन हूँ।
अच्छा, इन्वेस्टमेंट मेरे जैसे, ओवैस जैसे, हमारे जैसे मिडिल क्लास शख्स के लिए इन्वेस्टमेंट बाहर करना,
ये ये झूठ है नाजरीन, ये मिडिल क्लास खामखा अपने आप को मिडिल क्लास में आप, हाँ, ये आपका मिडिल भी ऊपर है ना।
अपर मिडिल और मैं मिडिल। नाज़रीन, आपने उनकी गाड़ी नहीं देखी? इतनी बड़ी गाड़ी है, उसमें बंदा गुम जाता है।
हाँ जी, तो बात कर रहे थे, सवाल जो कर रहे जो सवाल कर रही थी जो,
आपको मैं बताऊं, गुम ही जाता है अंदर बैठ के। मैं सवाल ये पूछ रही थी कि मिडिल क्लास इंसान के लिए अगर अब आजकल वो तालीम नहीं हासिल कर रहे और उन्होंने पढ़ लिया है, एट नाइन्टीज़ में वो ग्रेजुएट हुए या टू थाउजेंड में हुए और अब वो दोबारा तालीम की तरफ वापस नहीं जाना चाहते, लेकिन बाहर सेटल होना चाह रहे हैं और इन्वेस्टमेंट करना चाह रहे हैं, तो वो इन्वेस्टमेंट बाहर
हाँ
इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से तो देखें वो तो बाहर भी स्कोप है लेकिन इन्वेस्टमेंट पॉइंट ऑफ व्यू से तो ई कॉमर्स का एरिया जो है आप ऑनलाइन किसी भी आप अमेज़न पे काम कर सकते हैं आप वॉलमार्ट के
कौन कौन सी उसमें? क्योंकि यहाँ से मैंने देखा हमारे लोग जाते हैं चिकन शॉप बहुत बहुत उधर चलती है या क्या हिसाब है, बहुत खोल लेते हैं, मतलब जिसको देखो उसने एक A F C, T F C, M F C वगैरह वगैरह बना के, और वो या तो इन्वेस्टमेंट आसान है या उसका स्कोप बहुत ज्यादा है रेस्टोरेंट्स का।
ईजी है। इसके साथ आपने देखा होगा कि कन्वीनियंस स्टोर बहुत ज़्यादा लोग खोलते हैं, फ्यूल स्टेशन बहुत ज़्यादा पाकिस्तानीज ओपन करते हैं। हमारे पास जो बिज़नेस immigration के लिए लोग आते हैं तो सबसे पहले यही होता है कि जी मुझे वहाँ पे मेरे दोस्त हैं उन्होंने फ्यूल स्टेशन बनाया हुआ है तो मैं भी फ्यूल स्टेशन ही बनाना चाहता हूँ।
हाँ,
तो एक्चुअली लोग इन्फॉर्मेशन लेते हैं कि बाकी पाकिस्तानीज़ वहाँ पे क्या कर रहे हैं।
क्या कर रहे हैं,
अनफॉर्चुनेटली चूँकि जो पाकिस्तानीज़ सिक्सटीज़ सेवेंटीज़ में गए थे तो वो चूँकि बहुत ज़्यादा उस तरह एजुकेटेड नहीं थे तो उन्होंने वहाँ जाके इन एरियाज़ में इन्वेस्टमेंट की। तो now they advise everybody because if if I have ten fuel station या ट्वेंटी फ्यूल स्टेशन तो if I would advise somebody तो मैं क्या
और अब वो बड़े बन गए वहां पर,
हाँ
करूँगा? मैं कहूँगा जी आप फ्यूल स्टेशन खोल लें।
वो यही करो भाई। हाँ सही,
ठीक है,
मैं मेरी अगर के ये एम एफ सी या कुछ इस तरह की जो फास्ट फूड की मैंने चेन बनाई हुई है, तो मैं लोगों को यही एडवाइस करूँगा।
यही कहूँ।
बट
जुल्फ़िकार फ्राइड चिकन और वगैरह वगैरह होता है सारा।
मेरे पास मेरे पास दो रास्ते हैं, मैं वेबसी भी है, है चलो अभी उससे जाके बात करूंगा मैं, मेरा तो नहीं है, लेकिन मेरे पास दो रास्ते हैं भाई।
Ovais फ्राइड चिकन, OFC भी है, एक एक है लंदन में, वो, वो पता नहीं किसका है लेकिन इनका है Ovais फ्राइड चिकन।
अब दो रास्तों में से कौन से रास्ते पर जाऊं? एक तो आप रास्ता बता रहे हैं ई कॉमर्स वाला, ई कॉमर्स में क्या करूं, कैसे करूं कि कितने डॉलर बन जाए, एक रास्ता ये है।
हाँ,
वरना फिर मेरा एक और दोस्त है, वो कहता है भाई डॉलर कमाने का एक और तरीका ये है कि बाहर की किसी खातून से शादी कर ले आदमी, उसमें भी डॉलर बड़े आ जाते हैं। मैंने अब वो मशवरे दो मेरे पास आ गए
अमीर बनने
अब वो खातून
ना,
अमीर बनने के जो दो
खुद क्या है करती है,
वो मेरा मसला नहीं है, उनके पास डॉलर हैं बहुत। तो अब इन दोनों रास्तों में से किस रास्ते पर चुनूं, ये मेरा फैसला करना है। अब आप ई कॉमर्स का ज़रा बताइए,
जो लोग ये अपॉर्चुनिटी मिस कर चुके हैं कि वो किसी अमीर खातून के साथ शादी नहीं कर सकते या किसी अमीर पेरेंट्स के घर पैदा नहीं दोबारा हो सकते, तो उनको फिर एडवाइस कर लेते हैं।
लेकिन मुझे वो मशवरा दे रहे हैं ना, तो मैं तो कर सकता। हाँ, ये तो अब इसमें तो कसूर नहीं भाई, आप अमीर, आप अमीर घर में पैदा नहीं हुए तो इसमें आपका कसूर तो नहीं है, लेकिन अगर आपके ससुर अमीर नहीं है तो ये तो आपका ही कसूर हो ना, सरासर
आपके पास तो ये अपॉर्चुनिटी है, बिल्कुल आप ही का कसूर हुआ। But if you're born poor, that's that's of course not your fault. But if you die poor, that's your fault.
die poor that is your fault.
your fault, so you need to look out for a ससुर।
तो I would suggest कि uh, लोग जो हैं, जोक्स अपार्ट, कि लोगों को इन्वेस्ट करना चाहिए on Amazon business that is bringing excellent opportunities.
अच्छा,
You can earn anything up to $5,000, $10,000, million dollar, $2 million, $10 million, जितना आप अर्न करना चाहें उसमें इतना स्कोप है कि आप अर्न कर सकते हैं।
लेकिन उसके बाद इन्वेस्टमेंट भी तो चाहिए होगी ना आपको बहुत सारी।
और, और इन्वेस्टमेंट बहुत छोटी छोटी इन्वेस्टमेंट्स के साथ लोग बिजनेस कर रहे हैं। और हमारी यूथ,
मिसाल के तौर पर कितनी
तो हम एक टारगेट
मतलब
छोटी इन्वेस्टमेंट?
रख के चलते हैं, मोनेटाइजेशन टर्म्स में बात करते हैं।
पीपल can start with
मुझे मिसाल के तौर पर महीने के हज़ार डॉलर कमाने हैं, सपोज मैं इस बेसिक क्राइटेरिया से चल रहा हूँ, उस हज़ार डॉलर कमाने के लिए मिनिमम इन्वेस्टमेंट मुझे कितनी करनी होगी?
हम्म,
हज़ार डॉलर अगर आपने स्कोप आपने रखा है कि मेरा टारगेट ये है, तो फिर तो आप सिंपली अमेज़न के हम एक ट्रेनिंग कराते हैं which is called virtual assistant program.
हाँ, एक बेसिक स्टार्ट है ना,
आप उसमें हम ये आपको क्लेम करते हैं कि आर स्टूडेंट्स जो हैं वो अर्न कर रहे हैं एनीथिंग बिटवीन 300 डॉलर से लेके 3000 डॉलर्स तक,
ठीक है,
अच्छा,
एंड वी एडवाइज देम कि आप एक साल इस तरह से अर्न करो and after that you start investing your in your own business.
Okay,
सही,
तो वो अपने ओन बिजनेस में फिर इन्वेस्ट करते हैं and they are making hell lot of money.
तो वो वर्चुअल असिस्टेंट बन जाते हैं किसी के,
Virtual assistant starting point है कि आपके पास पैसे नहीं है, आपने हज़ार दो दो हज़ार डॉलर कमाना शुरू किया और उसमें से कुछ पैसा आपने साइड पे करना शुरू कर दिया कि मैंने अब अपनी
सही है,
री इन्वेस्ट करना है,
अपना बिजनेस जो है वो स्टार्ट करना है, अपनी कोई प्रोडक्ट लॉन्च करनी है कि मैंने भी कोई चीज़ बेचना शुरू करनी है, it can be mug, it can be glass, it can be anything, ठीक है।
हाँ,
तो मैं अपनी चीज़ लॉन्च करना चाहता हूँ and Amazon is providing that wonderful opportunities in local context.
okay,
Daraz is providing that excellent opportunity to people कि वो कुछ ना कुछ जो है वो अर्निंग स्टार्ट कर सकते हैं।
ठीक।
So this is where I think people should invest now.
बस डन हो गया जी। अब या तो ई कॉमर्स या फिर वो बी बी वी कॉमर्स, तो दोनों चीज़ें हैं, उस पर देखना पड़ेगा मुझे, ये मैं डिसाइड करता हूँ इस पर।
बहुत शुक्रिया अदा करेंगे रिजवान साहब, आपने वक्त निकाला और बड़ी अहम आपने जो है सजेशंस लोगों को दी हैं। नाजरीन, अभी आपकी चॉइस है कि आपने स्क्रीन के सामने बैठना है या बेगम के सामने बैठना है, वो भी उस वक्त जब वो आपके खिदमत करनी है, डांट वांट सुननी है, किस किस्म का रिश्ता होगा ये तो आप खुद भी फिर अपने लिए
बेगम की खिदमत करनी है, डजंट मैटर एट ऑल। आपकी प्रायोरिटी क्या थी? डॉलर थे ना, डिपेंड करता है आपको।
वही डॉलर होने चाहिए फिर उनके पास।
हाँ और क्या, वरना तो कोई मैं कोई खिदमत खल्क करने के लिए शादी करूंगा मैं। बात यह है डॉलर्स की।
अच्छा नाजरीन, ये हमारी इन बातों पे आप लोग तवज्जो ना दीजिए, बिल्कुल ध्यान ना दें, ये सिर्फ मजाक हो रहा था। ओवैस की बड़ी मतलब कुछ नहीं, चले छोड़े।
आज के प्रोग्राम में इतना ही, अगले प्रोग्राम तक के लिए हमें इजाज़त दीजिए, अपने अपना ख्याल रखिए, सोशल मीडिया पर हमसे जुड़े रहिए। अल्लाह हाफिज़।
अल्लाह हाफिज़।